उत्तरप्रदेश की प्रशाष्निक राजधानी लखनव से 325 किलोमेटर की दूरी पे स्थित 1535 वर किलोमेटर में फैले 36,678,44 जनसंख्या वाला धार्मिक नगरी काश्वी जिसे 1956 में अधिकारिक रूप से वारानसी का नाम में तब्दिल कर देया गया आज की वीडियो वाराणसी के अध्यात्मिक सांस्कृतिक सामाजिक धार्मिक तथा वारानसी के हर उस बिंदू को शामिल किया है मैंने जो की वारानसी के एक डौकुमेंटरी वीडियो के लिए परयाप्त है चलिए पूरे वारणसी की जनकारी को साजा करते हुए हम वीडियो को आरम करते हैं पयाटन द्रिष्टी कोड भारत के अनेक बड़े पयाटन इस्थलों में से जाने माने वाले स्थानों में से एक वारणसी का नाम भी धार्मिक तथा पयाटन सूची में शामिल है जिसमें वारणसी के गंगा तट तथा काशी विशुनात जोतिलिंग और सारनात के बौध इस्थुफों को देखने ये तू पयाटकों की भारी संख्या में आवागमन जारी है यहां की प्राचीन भाषा शांस्कृत एवं बोलचाल की आम भाषा भोजपरी एवं हिंदी है वारणसी पौरणिक काल से ही धार्मिक नगरी के नाम से प्रसिद्ध है लेकिन समय समय पर जैन, बौध, मुस्लिम, सीख धर्म के लोगों ने भी वारणसी पर गहरा प्रवाव डाला कुल तहसिल मुक्हिरूप से वारणसी को तीन तहसिल में विवाजित किया गया है जिसमें वारणसी तहसिल, पिंडरा तहसिल और राजातलाब तहसिल शामिल है वारणसी की जनसंख्या वारणसी की कुल जनसंख्या 36,76,841 है जिसमें कुल ग्रामीडाबादी 20,89,790 और अगर पुरुष जनसंख्या की आकड़ा को देखा जाए तो 10,76,520 वही महिलाबादी 10,3,264 है वहीं दूसी तरफ वारणसी की शहरी जनसंख्या की बात की जाए तो 15,97,151 और इसमें से पुरुषो की जनसंख्या 8,45,331 है तथा महिला की जनसंख्या 7,57,720 है वारणसी कुल छेतरफल वारणसी की कुल छेतरफल 1535 वर्ग किलो मीटर है जिसमें से 163 वर किलो मीटर ग्रामीड तथा 1372 वर किलो मीटर शहरी का छेतरफल विभाजीत है वाराणसी जिले में कुल 5,60,uin62 माकान है जिसमें से 3,6,978 मीड तथा 2,15,184 माकान शहर में निर्मित है प्राचिन काल सही वारण Nasi के अध्यात में सांस्कृतिक तथा सिक्षा के वारण Nasi हमेशा उच्छ स्तर पर रहा है तो वारण Nasi में आवगमनि के लिए प्रशास्निक स्तर पर तथा सरकारदवारा यातायात की सुगम सुविधाई दी गई tahu जिसमें से हवाई अड़ा, रेल मार्ग, सड़क मार्ग सभी चीज़े शामिल है बात करते हैं हवाई अड़ा की वारारसी सहर से 26 किलमेटर दूर पिंडरा तहसिल के अंतरगत वावतपूर नामक छेत्र में 1985 में स्थापिद वारानसी का एक मात्र हवाई अड़ा है जिसे अक पूजेट जैसे कमपनी अपने हवाई अड़ा की से वाई परदान करती है वारानसी के स्थानी तथा चित्तरी लोगों के लिए दुबाई, काटमांडू, माल देश, बैंककॉक, मलेशिया जैसे अनेक विदेशी उड़ाने इस हवाई अड़े से सीधी उड़ाने भरती है वही भारत के अनेक शेहरों के लिए घरेली उड़ाने जैसे की पूने, मुंबई, डेली, बेंगलोर, कोलकाता, उत्राखंड, चिर्नई, भुमनेश्वर, रायपूर, हैदरवाद, विशागाबट्नम, आगरा, लखनओ, इत्यादी शेहरों के लिए सीधी उड़ाने वार वारनसी जंक्षन है, जोकि 9 प्लेटफॉर्म के साथ कुल 192 गाडियों का परिचाला निरंतर रूप से जारी है, जोहनपूर, प्रताबगड, प्रियागराज, मउग, गाजिपूर, मुगल सराय से आने वाले मार्क के अनेक ट्रेनों इस वारनसी जंक्षन को विशाल रू आने ट्रेन 5 डेमू, 128 एक्सप्रेस ट्रेन, एक गरीब रत, 6 हमसफर ट्रेन, 2 जंशत अबदी, 5 मेवून, 9 पेसेंजर, 4 राजधानी एक्सप्रेस, 48 सुपरफास्ट एक्सप्रेस और वारनसी के नियु दल्ली तक जाने वाली पंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन 18 के परिच भूलनपूर, हर्दतपूर, राजातलाब, बहेडवा हॉल्ट, निगतपूर, लोता, चौकंडी, सेवापूरी, शिफपूर, भीरापटी, बावतपूर, पिंडरा रोड, खालिसपूर, सारनात, कादिपूर, रजवारी तथा पंडित दिन दयाल जंक्षन प्रताबगड, एवं जौनपूर से वारनसी के पश्मिश शेत्र को सडक यातायात से जोड़ा जाता है, एवं वारनसी के पूरवी दिशा की ओर गाज़ेपूर, बकसर, आराथ, छपरा, एवं पटना को वारनसी शहर के लिए सडक मार्ग द्वारा सीधे जोड़ा गया है वारनसी के उत्रे दिशा की ओर आजमगड, टांडा, एवं बस्ती जिले के लिए सीधे यातायात की सुविधा सुगम है, एनेच नैंटीन, एनेच टू और एएच वन, डली से कोलकाता जाने वाला राजमार्ग भी काफी प्रसिद्ध है, वारनसी जलमार्ग वारनसी में प्राचिन काल से जलमार्ग की प्रयोग किया जाता था, गंगा जलमार्ग आज भी सक्री है, जोकि लोग नौका के द्वारा कोलकाता पटना से आवागमन सुचारू रूप से जारी है, जिसमें से वैपारी, तथर, रोजी रोटी वाले इस जल यातायात को सक् वारनसी के घाट, वारनसी की प्रसिदी चिनारी वहां के गंगा घाट तथा वहां की गंगा आर्थी और काशी विश्वनात जुदरलिंग से ही प्रसिद्ध है, लेकिन वारनसी में कुल 84 घाट है, जोकि प्राचिन समय पे अलग-अलग राजाओं के नाम पर घाट एवं अनेक मंद्रियों का निर्मार किया गया था, वारनसी के कुछ प्रसिद घाटों के नाम है, जैसे की दशाशुमेद घाट, अस्सी घाट, मनी कर निगा घाट, मानमंदिर घाट, तुलसी घाट, दरभंगा घाट, चेत सिंह घाट, केदार घाट, मुंशी घाट, शिवाला अहिल्याबाई घाट, मीर घाट, जैन घाट, ललिता घाट, मांसरोवर घाट, नारत घाट एवं राना महल घाट इत्यादी इत्यादी वारानसी के धार में कि स्थल गंगा नदी के दशाशुमित घाट के नजदीक, गुदोलिया नामक छेतर में इस्थित, बारा जोतिरलिंग में से एक काशी विश्वनाद जी का मंदिर स्थापीत है, जो की 1780 में अहिलियाबाई होलकर द्वारा इस मंदिर की स्थापना करवाई गई थी 1803 में राजा रणजीत सिंग द्वारा दान किये गई, एक टन सोने से मंदीर के गुंबदों को सोने की चादरों से अलंकरित किया गया, वारा नसी के इस महादेव के चुत्रलिंग के दर्शन करने के लिए लाखोश अदालों का यहाँ पर आवागा मन जारी है, यही वारा अलसी के कुछ अनेक मंदीर और धार्मिक इस्थलों की बात की जाये तो दुर्गा मंदीर, बाबा काल भायरव मंदीर, मृत तुजय महादेव मंदीर, संकट मोचन मंदीर, मारकंडे महादेव मंदीर, अनपुंडना मंदीर, भारत माता मंदीर, नए आकाशी विशुनात म जो कि बनारस हिंदी उनिवर्सिटी में इस्थीत है ये सभी स्थान और मंदिर दर्शनार्थियों के लिए आस्था का केंद्र है पहुत एवं जैन धर्मों की तेर्थिस्तल सारनात में लोग दर्शन करने के लिए आवश्य जाते हैं और यहीं के साथ चोखंडे स्थूप, रामनगर किला, धमेक स्थूप, मूलगंद, कुटी विहार, धर्मराजिका स्थूप, अशोकिस्तम, चाइना टेंपल, जैपैनिश टेंपल, दिगंबर जैन मंदिर, थाई मंदिर, गोल्डन टेंपल, दीपलंका, बुद्ध विहार, स चद्धालवों का आवागमन सुचारो रूप से जारी रहता है, तो वारानसी के धार्मिक तथा पैटेंट रिष्टिकोर से ये काफी अनुमोल इस्थान है, सिक्षा, वारानसी प्राचिन काल सही सांस्कृतिक अध्यात में एक तथा सिक्षा का केंद्रा है, बनारास सिक्षा का एक मूल इकेंद्र है, तो आशा करता हूँ ये वारानसी की डॉकमेंटरी वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी, आगर मैं इस वीडियो में कुछ और चीज़े रह गई है, तो मैं शमा प्रार्ति हूँ, लेकिन कोशिश करूँगा कि आने वाले अनेक शहरो मैं आपके प्रशनों के जवाब हुभु देने का प्रयात्म आवश्य करूँगा, और कमेंट सेक्षन में जरूर जिक्र कीजेगा कि अगली डॉकमेंटरी वीडियो कौन से शहर की चाहिए आपको, और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, जिससे फिरहाल इतना ही, हमेशा की तारा मैं सौरप पतेल, मिलते हैं एक नई डॉकमेंटरी वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जैहिंद